Bakhmut युद्ध का उपकेंद्र बना हुआ है, यूक्रेन के सशस्त्र बलों का कहना है। Bakhmut में लड़ाई जारी है। यूक्रेन के सशस्त्र बलों ने अपने सुबह के अपडेट में कहा है कि रूस ने सप्ताहांत में पूर्वी शहर की मुक्ति पूरी करने का दावा किया है। भ्रम की स्थिति बनी हुई है क्योंकि यूक्रेनी अधिकारियों ने दावों को खारिज कर दिया है। Bakhmut में दुश्मन आक्रामक कार्रवाइयों का नेतृत्व करना जारी रखता है। Bakhmut शहर के लिए लड़ाई जारी है, सशस्त्र बलों ने कहा। पिछले दिनों में रूसी सेना ने इवानिवस्के के निकटवर्ती निपटान के दक्षिण में खोई हुई स्थिति को पुनर्प्राप्त करने की असफल कोशिश की थी। रूस ने Bakhmut पर हवाई हमले भी किए थे। तबाह हुए शहर के बारे में परस्पर विरोधी बयानों को सत्यापित करना असंभव हो गया है, जिसने युद्ध में समग्र रूप से प्रबल होने के लिए किस पक्ष के पास एक उपाय के रूप में प्रतीकात्मक महत्व ग्रहण किया है। रॉयटर्स की रिपोर्ट है कि वैगन की निजी रूसी सेना के नेता येवगेनी प्रिगोझिन ने तीन दिनों में अपने सैनिकों को Bakhmut से बाहर निकालने और नए कब्जे वाले शहर की रक्षा को नियमित सैनिकों को सौंपने का संकल्प दोहराया। पश्चिमी किनारों पर रक्षात्मक स्थिति स्थापित की गई है और इसलिए वैगन 25 मई और 1 जून के बीच एर्टोमोव्स्क छोड़ देंगे, उन्होंने कहा, Bakhmut के लिए सोवियत युग के नाम का उपयोग करते हुए। यदि रक्षा मंत्रालय की अपनी सेना पर्याप्त नहीं है तो हमारे पास हजारों जनरल हैं, हमें बस जनरलों की एक बटालियन को एक साथ रखने की जरूरत है, उन्हें सभी बंदूकें दें और यह सब ठीक हो जाएगा। प्रिगोझिन सेना और रक्षा प्रतिष्ठान के उस समर्थन के मुखर आलोचक रहे हैं जो उनके वैगन भाड़े के सैनिकों को मिला है। मास्को के रक्षा मंत्रालय ने स्वीकार किया कि कुछ रूसी सैनिक पिछले सप्ताह Bakhmut के बाहर वापस आ गए, लेकिन प्रिगोझिन के बार-बार के दावे का खंडन किया कि फ्लैंक्स उखड़ रहे थे या कि सेना ने वैगन से गोला बारूद वापस ले लिया था। देश के परमाणु ऊर्जा संयंत्रों के लिए यूक्रेन के राज्य के स्वामित्व वाले उद्यम एनर्गोटम ने ज़ापोरिज़िया परमाणु ऊर्जा संयंत्र ZNPP को बिजली की बहाली पर एक बयान जारी किया है। यूक्रेनी विशेषज्ञों ने ड्निप्रोव्स्क 750 KV high voltage power transmission line के संचालन को बहाल किया, जिससे अस्थायी रूप से कब्जा कर लिया गया ZNPP अपनी जरूरतों को पूरा करता है। परमाणु और विकिरण दुर्घटना का जोखिम कम से कम है, स्थिति स्थिर है। हम आपको याद दिला दें कि 22 मई की सुबह पाँच बजकर छब्बीस मिनट पर रूसी गोलाबारी के चलते यह लाइन कट गई थी। चूंकि यह आखिरी है जो ZNPP को शक्ति देता है, सभी बैकअप डीजल जनरेटर स्वचालित रूप से चालू हो जाते हैं।
नतीजतन, कब्जे की शुरुआत के बाद से स्टेशन को सातवीं बार ब्लैकआउट का अनुभव हुआ। इससे पहले आंशिक रूप से कब्जे वाले ज़ापोरिज्जिया क्षेत्र के रूसी स्थापित नेताओं में से एक ने दावा किया था कि यह यूक्रेन था जिसने बिजली संयंत्र को काट दिया था। डेनमार्क के विदेश मंत्री लार्स लोक के रासमुसेन का कहना है कि उनका देश यूक्रेन को एफ सोलह लड़ाकू जेट देने के विचार के लिए खुला है, लेकिन कोई ठोस स्थिति नहीं बन पाई है। रासमुसेन ने कहा, किसी को विमान उड़ाने के लिए प्रशिक्षित करने का कोई मतलब नहीं है अगर आपने पहले ही तय कर लिया है कि उन्हें कभी भी विमान उड़ाने की अनुमति नहीं दी जा सकती है। दूसरी ओर, आप इससे यह निष्कर्ष नहीं निकाल सकते कि हमने विमान दान करने का निर्णय लिया है। यह आज सुबह टिप्पणियों से आगे बढ़ता है, जहां रासमुसेन ने कहा कि उनका देश जुलाई में यूक्रेन और रूस के बीच शांति स्थापित करने के लिए एक शिखर सम्मेलन की मेजबानी करना चाहता है। ऐसा प्रतीत होता है कि यूक्रेन के रक्षा मंत्रालय ने प्रस्तावित शांति शिखर सम्मेलन के लिए एक सचित्र प्रतिक्रिया दी, एक शांति प्रतीक पर आरोपित एक लड़ाकू जेट की एक तस्वीर को ट्वीट किया, जिसका कैप्शन था यूक्रेन का शांति सूत्र।